दोस्तों जब भी साउथ फिल्म इंडॉस्ट्री के विलन का नाम लिया जाता है तो उसमें प्रकाश राज, प्रदीप रावत और सयाजी शिंदे जैसे कलाकारों के नाम के साथ साथ अब लोगों की जुबा पर एक और नाम इनके साथ आता है और वो है अभिनेता राजेंद जिन्होंने अपने कॉमेडी रोल्स के साथ साथ खूंखार विलन के रोल्स से भी दरशकों को अपना खूब दीवाना बनाया है जिनका फिल्म नाना कदवल में थांडावन का किरदार शायद ही कोई भूल सकता है जिसके लिए दरशक आज भी इनकी तारीफे करने से करते हैं और कैसे दिखते हैं इसलिए आज की हमारे इस वीडियो में हम आपको इनके परिवार के सभी सदस्यों से रूबरू करवा कर उन सभी के बारे में जानकारी देने वाले हैं अगर आप भी इनके परिवार के सभी सदस्यों के बारे में जानना चाहते हैं तो बने रह को तमिल नाडू में हुआ था जिनके परिवार में इन्हें मिला कर कुल चार सदस्य हैं जिनमें इनके माता-पिता, इनके भाई और ये खुद शामिल हैं। अपने परिवार के बीच रहकर ही अपनी लाइफ इंजॉई कर रही हैं। बता दे कि पिता की तरह इनकी मा भी हमेशा से लाइम लाइट से कोसो दूर रही हैं। और इसे के चलते इनकी भी बहुत कम जानकारी और तस्वीरे उपलब्ध हैं। माता-पिता की साथ-साथ इनके परिवार में इनके एक भाई भी हैं, जिनका नाम मरी मरी हैं। माता-पिता की तरह ही इनके परिवार के इस सदस्य की भी कोई खास जानकारी उपलब्ध नहीं हैं। चलिए अब बात करते हैं इनकी पत्नी के बारे में जिनका नाम नलिनी नईर है जिनसे इन्होंने साल 2015 में 58 साल की उम्र में अरेंच मारिज की है बेशक दोनों एक दूसरे से काफी अलग हैं और दोनों की उम्र में भी काफी अंतर है फिर भी दोनों की बीच काफी प्यार है इनकी पत्नी अक्सर लाइम लाइट से दूर रहती हैं इसलिए उनके बारे में किसी को भी जादा जानकारी नहीं है पर उनकी खूबसूरती के चर्चे आज हर जुबान पर है राजेंदरन की वाइफ दिखने में बेहत सुन्दर है और खूबसूरती के मामले में साउथ आक्ट्रिसिस को भी टक्कर देती है उनकी तस्वीरे भी कई बार सोशल मीडिया पर वाइरल हो चुकी है पर आज शादी के इतने साल बाद भी दोनों की कोई संतान नहीं है पर दोनों मिलकर संतान की प्लैनिंग कर रहे है तो दोस्तों आपको इस दमदार अभिनेता की रियल लाइफ फैमिली से रूबरू होकर कैसा लगा? आप हमें अपनी राय कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं साथ ही एक्टिंग की दुनिया से जुड़ी ऐसी ही और तमाम नई अपडेट्स को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें